सलाम दोस्तों क्या हाल चाल है तो आपको पता ही होगा कि हमारे देश में इंडिया में प्राइमिनिस्टर साहब ने 21 डेज का लॉकडाउन अनौन्स किया है तो आप इंडिया से हो चाहे किसी वी देश से हो मुझे एक दोस्त के नाते एक भाई के नाते यही कहना है कि आप घर के अंदर ही भैटिए और ट्राइ कीजिए कि घर से बाहर मत निकलो घर से बाहर निकलना नहीं चाहिए क्योंकि अगर आप घर से बाहर निकलते हो तो जो क्रोना वायरस है आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर सकता है और आप बिमार हो सकते हो और आपके जर्ये seperti दूसरे लोग भी बिमार हो सकते हो क्यानि कि अगर हम हरा नहीं पाए नहीं होता हम लोग इस अनुद चुरोणा उर्णाओ को हराएं गे और जी जाएंगे और उनुद आर दुनिया में खुशाली फैल जाएगी इस कोरोना उर्णाओ को कैसे भी हराना होगा तो घर से बाहर मत निकलिएगा दोस्तों मैं हूँ अशोकन इंडिया का सबसे बड़ा UFC फैन वेलकम तू मैं चैनल तो दोस्तों आज हम लोग ऐसे एक इनसान के बारे में बात कर रहे हैं जो दुनिया के जितने भी मार्शल आट फॉर्म्स हैं चाहे कराटे हो चाहे कंगफू हो टैकूंडो हो, जूडो हो, किक बॉक्सिंग हो, मुएते हो, रस्लिंग हो जितने भी मार्शल आट फॉर्म्स में हो इस इनसान ने एक बहुत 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 गहरा चाप छोड़के रखा है हाँ मैं ब्रूसली के बारे में बात कर रहा हूँ वोकोँ आटे जानते ही हैं वो एक फिलम आटिस्ट है, वो एक फ्रेनर हैंए फिलोसफ र हैं एक बहुत फंटास्टिक वंडरफू इनसान है देखिए ब्रूसली के बारे में अगर आप बात करें तो ब्रूसली का औरिजिनल लाम है ली जुन फान ठीक है तो ब्रूसली आप जानते हैं आज उस दुनिया में नहीं है तो बहुत पहले रहा करते थे तो आज दुनिया में नहीं है अनफॉर्शनेटली मगर चाहे उस जमाने की बात हो या आज की बात हो वो ऐसे एक इनसान थे जो वक्त जो टाइम जो वक्त के बहुत ही आगे निकल चुके थे और बहुत फिजिकली और बहुत मेंटली उनका सोचने का तरीका बहुती बहुती अड़एंस था देखें, मैंने कहा तक आज जितने भी जो मार्शलाट फर्म्स हैं, जितने भी फाइटर्स हैं और मैं कह सकता हूँ कि ब्रूसली उन सब का बाप है ठीक है और जो आज ये बात हो रही है जो UFC की बात हो रही है या Mixed Martial Arts Form की बात हो रही है ये अक्चुली बुरूसली के फिलोसफी, बूसली के । के खायलाद से ही उभर आयी है ये जो Mixed Martial Arts का आइडिया है ये ये बुरूसली के सोच से ही पैदा हुई है और आप जानते ही हैं कि Bruce Lee ने ही invent किया था Bruce Lee के ख्यालाद से ही पैदा हुई थी एक new martial art form जिसे हम जीत कुंडो कहते हैं जीत कुंडो में यही तो है जो Bruce Lee का कहना था कि उस जमाने में क्या होता था दोस्तों लोग एक ही martial art forms को पकड़ के बैठ दे थे तो Bruce Lee को लगा कि यह गलत है क्योंकि एक फाइटर को अपने convenience के हिसाब से अपने surrounding के हिसाब से अपने सोचने के हिसाब से कोई भी martial art form यूज कर सकता है अपने जो practical के issue के हिसाब से तो यही था जीत कुंडो जिसमें flexibility था जिसमें हम लोग कोई भी martial art form को mix करके use कर सकते हैं तो यह था actually आप सोच सकते हैं आप connect कर सकते हैं यही तो है mix martial art form UFC का एक base idea यही है तो इसलिए मैं कहता हूँ कि Bruce Lee as एक बहुती बहुती wonderful आत्मी थे wonderful इंसान थे ऐसा एक आत्मी पैदा हुआ नहीं है अभी है भी नहीं और होएगा भी नहीं तो इसलिए मैं कहता हूँ Bruce Lee king है Bruce Lee एक बाच्शा है Bruce Lee सहनशा है martial arts world के और Bruce Lee के बहुती मज़ेदार interesting philosophy थे philosophy मतलब का खैलाद सोचने का तरीका उसमें से एक आपको बताता हूँ देखे Bruce Lee का कहना था है कि हम martial arts school हम लोग fighters को जो है एकदम पानी जैसे होने गए तो आप लोग सोचें के पानी और martial arts form में क्या तालुकात है देखें पानी को अगर आप ध्यान से देखिए तो पानी दो तरीके से हो सकते हैं अगर आप एक नदी को देखें रिवर को देखें तो पानी एकदम शांत से भैते रहता है तो एक fighter को ऐसे होना चाहिए एकदम शांत देखने का है परकने का है और आगर आप पानी को इस दूसरे form में देखें जिसे हम बाड कहते हैं तो उसमें पानी एकदम बहुत फोर्स से आता है और सबको उखाड फेकता है एकना ताकत रहता है उस पानी में तो आप समझ गए हों कि मैं क्या बोल रहा हूँ एक fighter को, martial artist को भी ऐसे ही रहना चाहिए कभी-कभी एकदम पानी जैसा शान्त और खभी-कभी एकदम बाड जैसा है उखाड फेकने की जैसी ताकत हम में रहनी चाहिए तो एकदम interesting, मज़ेदार philosophy है तो Bruce Lee के बारे में ऐसे बहुत सारे philosophy है और वो एक वीडियो में तो मैं खहनी सकता हूँ क्योंकि Bruce Lee खुझ से एक बहुत बड़ा किताब है, Bruce Lee खुझ से एक बहुत बड़ा college है, बहुत बड़ा university है अगर मैं ट्राइ करूँगा कि Bruce Lee को खाली एक वीडियो में समाहित करके आपको present करूँ तो ये मेरा आहंकार होगा, ये मेरा comment होगा ऐसा हुई नहीं सकता क्योंकि Bruce Lee के बारे में बहुत सारे videos बनाने होगे, जो आगे में टाइम मिलते बनाऊँगा तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे लेगी, और Bruce Lee को follow कीजिएगा और martial art practice कीजिएगा, अब भी हम लोग सब घर में ही हैं, तो घर में ही हम लोग ट्रेनिंग कर सकते हैं, हम लोग सोच सकते हैं, बहुत कुछ फिलोसफिकल हो सकते हैं, बूसली की तरह, तो आप सुनाएगे अपनी बात, आप से मिलूँगा, सलाम